तो चलिए दोस्तों, आज हम बनाते हैं मछली की फ्राई। तो सबसे पहले हम मछली को वॉश तो हम इसको वॉश कर चुके हैं और वॉश करके इसको झड़ने वाले बर्तन में रखें ताकि इसका पानी टोटल बाहर निकल सके। उसके बाद इसको अलग बर्तन में हम ले लेंगे, अलग एक बड़े से बर्तन में ले लेंगे। उसके बाद यहाँ पे कुछ मसाले आपको दिखा रहे हैं जो कि है हम हरी मिर्च, लहसुन, सरसों और जीरा मिर्च का पेस्ट। आप देख सकते हैं सब एक ही में मिक्स करके हम पेस्ट बना लिए हैं, इसको पीस चुके हैं। और मछली में सबसे पहले हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और नमक डालने के बाद इसमें चने का जो बेसन होता है, आपको पता है चने का बेसन जो है दो चम्मच इसमें हम ऐड करेंगे। ये जो हमारा फ़िश है वन के जी है, ये है हमारी प्यासी मछली। प्यासी का कोई भी मछली का फ्राई बनाने का सेम यही प्रोसेस है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे दो चम्मच हम ऐड कर दिए हैं चने का बेसन। इसमें जो हम पेस्ट बनाए हैं हरी मिर्च, लहसुन, सरसों, जीरा मिर्च का, उसमें से हम दो चम्मच इसमें ऐड कर देंगे मिक्स करके टोटल। आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसमें हम हरी मिर्च यूज़ किए हैं, आप चाहे तो लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, या लाल मिर्च का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। तो हमें पसंद है हरी मिर्च, इसलिए हरी मिर्च ऐड किए हैं। इसमें अब हम आधा चम्मच हम डालेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद इसमें हमें आगे अब इसमें कुछ नहीं करना है, इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद इसको 10 मिनट के लिए हमें अलग रख देना है। तो यहाँ पे देखिए हम मिक्स करना शुरू कर चुके हैं और मिक्स करने के बाद अच्छे से जब फिश में मिक्स हो जाएगा पूरा मसाला तो उसको हम अलग रख देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा मिक्स कर चुके हैं, एक जगह कर दिए हैं। अब ये 10 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे इसको और 10 मिनट के बाद हम इसको फ्राई करेंगे। तो चलिए हमारा 10 मिनट कंप्लीट हुआ। अब हम चलते हैं चूल्हे के पास और चूल्हे पे चलते हैं। तो यहाँ पे हम चूल्हा पे रखे हैं लोहे की कढ़ाई। आप चाहे तो फ्राई पैन भी यूज़ कर सकते हैं, नॉर्मल कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोहे की कढ़ाई रखे हैं, इस ये इसमें हम तेल ऐड कर देंगे और तेल को हीट होने तक वेट कर लेंगे। जब हमारा तेल हीट हो जाएगा तो इसमें हम मछली को बारी बारी से एक एक करके इसमें हम डाल देंगे तेल में। तेल में जितना आ पाएगा उतना हम डाल देंगे। तो इसमें हमारा तेल जो है ये डेढ़ सौ ग्राम तेल है, तो इसमें हमारा सात आठ कुटिया आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा तेल है इसमें जितना आ पाए मछली उतना हम ऐड कर दिए हैं। और इसके बाद इसको हम पकाएंगे लगभग तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। और जब ये पक जाएगा तो इसको हम पलट देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन चार मिनट के बाद हम टोटल मछली को पलट देंगे। तो यहाँ पे मछली को हम पलट रहे हैं और ये सेकेंड तरफ का पकने के लिए इसको छोड़ देंगे। तो सेकेंड तरफ का पकने के लिए आपको लगभग दो से ढाई मिनट का समय लगेगा, इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है fish fry बनाने में। तो एक तरफ का फाइनली हमारा फ़िश जो है हो चुका है। अब दूसरे तरफ का हम पका रहे हैं। तो यहाँ पे दो ढाई मिनट के बाद इसको भी हम दिखाएंगे आपको। देखिए यहाँ पे पकना शुरू हो चुका है।
तो लोहे की कढ़ाई में बहुत ही अच्छा से फ्राई होता है। आप लोहे की कढ़ाई में कुछ भी फ्राई करें बहुत ही ज़बरदस्त होता है। इसमें जलने पकड़ने का डर नहीं रहता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे तो ये पक रहा है। तो फाइनली इधर का भी हमारा अब होने वाला ही है फ़िश फ्राई कंप्लीट। तो यहाँ पे देखिए हम इसको पलट करके आपको दिखा रहे हैं कि हुआ है या नहीं हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये फाइनली इधर का भी हो चुका है। अब थोड़ा-थोड़ा करके जो इधर उधर बाकी है तो उसको हम पलट करके इसको अच्छे से हम पका लेंगे। और पकाने के बाद इसको हम छान करके चूल्हे से बाहर निकालेंगे कढ़ाई से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फाइनली जो है हमारा फ़िश फ्राई कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे छान करके हम चम्मच के सपोर्ट से बाहर निकाल लेंगे। ये फाइनली हमारा जो हो चुका है। अब इसको निकालने के बाद हम आपको दिखाते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप था। इसके बाद जो फ़िश बचा है हमारा वन के जी है, तो इसमें वन के जी तो पूरा तेल में आएगा नहीं, इसलिए इसको बारी-बारी से हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारा सात आठ कुटिया हुआ है। इसके बाद जो बचा हुआ है फिर सेम इसी प्रोसेस से आपको फिर फ्राई कर लेना है। फिर तेल को हीट करना है। तेल हीट करने के बाद उसमें फिर से जितना आप आएगा उतना हम ऐड कर देंगे इसमें। उसके बाद इसको पकने तक हम इंतज़ार कर लेंगे और फिर इसको छान करके हम बाहर निकालेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक जो हम fish fry किए हैं वो निकाल चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइनली ये आठ पीस है। तो बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टी हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐसे किसी भी मछली की फ्राई आप कर सकते हैं बेझिझक, बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही लाजवाब होता है। आप देख सकते हैं, आपको उठा करके हम दिखा रहे हैं, देख सकते हैं आप, ये एकदम चूर चूर हुआ है, बहुत ही टेस्टी होता है। आप ऐसे फ्राई करें, ट्राई ज़रूर कीजिएगा, ऐसे बहुत ही टेस्टी होता है। उसके बाद हम आपको बताएं यहाँ पे देखिए सेकेंड स्टेप में हम जो बचा हुआ फ़िश है सेम इसी प्रोसेस से हमको फ्राई कर लेना है। तेल को हीट करना है, फिर इसमें ऐड करना है। उसके बाद फिर से इसको पलट करके दोनों तरफ पका करके इसको छान करके फिर अलग निकाल लेना है। तो इसी प्रोसेस से हमारा जो है fish fry बनेगा। तो आप सब बताइएगा ज़रूर कि कमेंट में कि हम कैसा लगा हमारा फ़िश फ्राई करने का तरीका, और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा। और मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आपको धन्यवाद। फिर हम नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। फिर अगर आपको इसमें सालन चाहिए, ये सालन वाला मछली चाहिए तो हमारे चैनल पे है, आप जाके देख सकते हैं हमारे चैनल पे। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा जो fish fry है कंप्लीट हो चुका है। टोटल fish fry हम कंप्लीट कर चुके हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो फाइनली हमारा fish fry कंप्लीट हो गया। प्यासी मछली है, आप चाहे तो किसी भी मछली का fish fry ऐसे कर सकते हैं। तो फिर हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय दोस्तों।